Welcome to YouTube channel the biker AKM. आज हमें Nugen electric vehicle showroom located in Jayanagar, Bangalore, Karnataka, India. हमारे सामने आज ईजोन की टस्कर, ये एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है। ये ब्लू कलर, ब्लैक कलर और येलो कलर में भी आती है। तीन कलर्स हैं इसके। बेसिकली आप देख के समझ गए होंगे ये एक Commercial vehicle है जो कि ज़्यादातर डिलीवरी और जैसे कि अमेज़ॉन हो गया, रेस्टोरेंट्स की डिलीवरी हो गई, आपका कोई बिजनेस है, Commercial बिजनेस है तो उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हो। चार पांच यूनिट्स खरीद सकते हो जिससे आपके वर्कर्स अप डाउन कर सके। आपका वेयर हाउस है, बड़ा गोदाम है, वहाँ पे भी यूज़ हो सकती है। तो चलिए देखेंगे ये इस व्हीकल में, इलेक्ट्रिक व्हीकल में क्या क्या है। स्टार्ट करते हैं सामने की तरफ से विथ रिस्पेक्ट, क्योंकि ये भी और व्हीकल्स की तरह ये भी एक व्हीकल है, ये इलेक्ट्रिक व्हीकल है। और भी आते हैं जैसे कि Tvs xl है। तो विथ रिस्पेक्ट आते हैं इसकी तरफ। सबसे पहले टायर की तरफ, यहाँ पे हम देख सकते हैं राल्को का टायर था, ग्रिप काफ़ी अच्छा है, छोटा व्हील है, दस इंच का है। रिम पे आए तो ये स्टील की रिम है, आयरन की रिम है, डिस्क ब्रेक है, टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर है और ये फाइबर मडगार्ड ग्लास फिनिश में छोटा सा रबर बेलोज है। शॉक एब्जॉर्बर पे ट्रैवल देखें बहुत कम मिलेगा क्योंकि ये काफ़ी छोटी व्हीकल है। आगे की तरफ तीन स्क्रूज हैं, यहाँ पे एक्स्ट्रा केज लगाने के लिए, कैरियर लगाने के लिए, अगर आप कुछ सामान कैरी करते हो तो Commercial purpose के लिए। हेडलैम्प्स पे आए तो डीआरएल है, बीच में मेन हेडलाइट है, ऑल एलईडी। आगे का पैनल काफ़ी छोटा था, फेयरिंग्स पतली सी, एलईडी टर्न इंडिकेटर्स और यहाँ से हम देख सकते हैं fully digital instrument cluster. Yes, ये एक फ़ोन की तरह, एंड्रॉयड स्क्रीन की तरह फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, जिसमें हम फिलहाल देख सकते हैं parking, battery level and odometer. फिर उसके बाद हैंडल बार पे आए तो ये जंप हैंडल बार होता है साइकिल की तरह। ईजोन की ब्रांडिंग थी, यहाँ पे एक हुक मिलता है और ये अगर आप चौड़ाई देखो तो काफ़ी कम है, मुझे लगता है हाफ फिट होगी। आफ्टर दिस यहाँ पे है की स्लॉट, ऑन ऑफ लॉक और साथ में मिलता है रिमोट भी। दुनिया की सारी बाइक्स में, व्हीकल्स में यहीं पे रहता है ऑलमोस्ट। फिर एक छोटा सा हैंगर है, नीचे की तरफ थोड़ा स्पेस रखने के लिए कुछ सामान, बॉटल या कुछ भी। फ्लोर बेड में आए तो फुटरेस्ट साइड में दिया हुआ है क्योंकि बीच की विड्थ काफ़ी कम है, बट यहाँ पे जो लेंथ मिलती है काफ़ी ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 2.5 इंच, 2.5 फीट और काफ़ी ज़्यादा आप लगेज रख सकते हो। आफ्टर दैट आते हैं सीट की तरफ। सीट छोटी सी है, ये क्यूट सी सीट है, काफ़ी सॉफ्ट है, स्मूथ है, कुशन काफ़ी सॉफ्ट है इसका। और पीछे की तरफ भी छोटी सी सीट मिलती है जिस पे आप एक तरफ पैर करके बैठ सकते हो। आई डोंट थिंक आप दोनों तरफ पैर करके इस पर बैठ पाओगे, that will be comfortable और नॉट. पीछे की तरफ आए तो यहाँ पे टेल लैम्प है, LED tail lamp. After that Ezone लिखा हुआ नंबर प्लेट स्लॉट है, काफ़ी छोटा है, ये आपके स्कूल के ज्योमेट्री बॉक्स की तरह लग रहा है, बहुत ही छोटा। और फिलहाल इसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये नो आरटीओ व्हीकल है। आफ्टर दैट फाइबर का फ्लेक्सिबल मडगार्ड है, इसे फ्लेक्सिबल रखा जाता है इंटेंशनली, वरना ये टूट जाएगा स्पीड पे जंप कराने पे। देन रिफ्लेक्टर्स, फाइनली छोटा सा टायर सेम जैसा आगे का है। इसकी विड्थ देखें तो मुश्किल से टेन सेंटीमीटर लग रही है। And that is B L D C hub motor. Now let's come to front wheel assembly. Yes, front wheel assembly ही बोलेंगे इसे, चाहे स्कूटर बड़ा हो या छोटा हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देख रहे हैं डिस्क ब्रेक है, ड्रम ब्रेक नहीं, डिस्क ब्रेक मिल रहा है।
मडगार्ड आगे से लेके पीछे की तरफ है, दो स्क्रूज जो इसे होल्ड करते हैं, रबर बेलोज शॉक एब्जॉर्बर पे, टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर पे, डिस्क ब्रेक पे ब्रांडिंग है ईजोन की और डिस्क की साइज़ आई डोंट थिंक ये 150 मिलीमीटर से ज़्यादा होगा, 140 मिलीमीटर्स मुझे लग रहा है। और ये कुछ पार्ट जो हाइड्रोलिक पाइप्स को होल्ड करता है जो डिस्क ब्रेक से जुड़ी रहती हैं। और पीछे की तरफ हम देख सकते हैं पैनल, राल्को का टायर मिलता है, दिस इज़ ट्यूबलेस टायर। और यहाँ पे इसका मॉडल है Blaster S T, Ralco Blaster S T, size है three point zero by ten, दस इंच का है, C C D cool compound technology बना है और इसकी लोड कैपेसिटी 150 के जी है एट 250 के पी ए एयर प्रेशर। वैसे तो स्कूटर की लोडिंग कैपेसिटी है 120 के जी, बट टायर की कैपेसिटी 150 के जी है। और टायर पे ग्रिप्स देखा जाए, उसके एजेस देखा जाए तो यस, छोटा स्कूटर होते हुए भी आप इसे आराम से बेंड्स पे, कॉर्नर्स पे, टर्न्स पे आप काफ़ी ज़्यादा स्कूटर को झुका सकते हो, चला सकते हो। रिम पे आए तो ये स्टील की रिम्स हैं, ये अलॉय रिम नहीं है। क्लियरली इसके स्पेसिफिकेशंस में भी है, ये स्टील रिम्स हैं। एल शेप वॉल्व है और ये ट्यूबलेस टायर है। और अरेंजमेंट इसका किस तरीके से जुड़ा हुआ है, आगे का फ्रंट व्हील असेंबली ये हैंडल बार से यहाँ से हम देख सकते हैं पूरा अरेंजमेंट इसका mechanical. Now let's come to rear wheel assembly. हमेशा की तरह रियर व्हील असेंबली में ज़्यादा कुछ होता है compare to front wheel assembly. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं swing arms, B L D C hub motor है, रिफ्लेक्टर दिख रहा है, मडगार्ड पे नीचे की तरफ ब्रेक ड्रम है और ये छोटा सा स्प्रिंग शॉक एब्जॉर्बर, ये एडजस्टेबल नहीं है, सिर्फ फाइबर का पार्ट लगा है फैंसी अच्छा दिखाने के लिए। स्प्रिंग शॉक एब्जॉर्बर दो हैं पीछे की तरफ और इसकी साइज़ बहुत ही कम है, आई थिंक 150 160 मिलीमीटर्स है। तो आपको ट्रेवल, व्हील ट्रेवल भी उसी तरह मिलेगा 10-20 मिलीमीटर्स। व्हील के दूसरी तरफ आते हैं तो अगेन इधर भी रिफ्लेक्टर है, आरटीओ के रूल्स को पूरा फॉलो कर रहा है। एंड स्प्रिंग शॉक एब्जॉर्बर काफ़ी छोटा है, अगर देखा जाए तो ये 150 140 खिलौने में यूज़ कर सकते हैं इसे। और फाइबर मडगार्ड मैट फिनिश में हल्का शाइन करता हुआ, रिफ्लेक्टर्स। नीचे की तरफ आए तो ये स्विंग आर्म्स पे कवर है फाइबर का और यहाँ पे फुटरेस्ट छोटा सा दिया हुआ है। आगे की तरफ हम फ्रेम देख सकते हैं, स्विंग आर्म आयरन का है और ये छोटा सा फुटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा छोटा है, जस्ट आप थोड़ा सा पैर भी रख पाओगे, ज़्यादा बड़ा नहीं है। After this B L D C hub motor जो 250 वाट्स का है, जिससे पीक पावर मिलता है 800 वाट्स। टस्कर की अपनी ब्रांडिंग है, प्रिंटेड है उस पर serial number and triple C certified है ये और इसे टॉप स्पीड मिलती है 25 किलोमीटर पर आवर की। फिलहाल एल शेप का वॉल्व है, पीछे का वी व्हील ट्यूबलेस है और सेम है राल्को ब्लास्टर एस टी 10 इंच का है। दूसरी तरफ आए तो यहाँ पे मिलता है ड्रम ब्रेक, जिसका स्प्रिंग पे अरेंजमेंट आप देख सकते हैं। ऊपर की तरफ आते हैं तो यहाँ पे अगेन स्प्रिंग शॉक एब्जॉर्बर हम देख सकते हैं और ये फ्रेम जो पीछे की सीट के लिए या कैरियर के लिए।
ईज़ोन ने इसे काफ़ी मजबूत बनाने की कोशिश की है ताकि इसका पर्पज़ मीट हो सके इस व्हीकल का, आप हैवी से हैवी वेट कैरी कर सको। और हम देख सकते हैं रेड कलर का वायर जो मोटर से कनेक्ट है बैटरी से। यहाँ पे है बैटरी टस्कर की ब्रांडिंग के पीछे। Now let's come to instrument cluster. तो उसे ऑन करने के लिए कीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये है की, दो कीज़ मिलती हैं दो रिमोट के साथ, कुछ इस तरीके की की है। रिमोट में ऑन ऑफ और लॉक अनलॉक का बटन मिलता है। डबल प्रेस करेंगे बीच की बटन को, कुछ इस तरीके से इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन हो गया, स्कूटर रेडी है। अगर आप रिमोट से ऑन करते हो तो फिर की से ऑन ऑफ का कोई मतलब नहीं है, फिर आपको रिमोट से ही स्कूटर को ऑफ करना पड़ेगा इस व्हीकल को। तो अनलॉक बटन प्रेस करके हम इसे ऑफ कर सकते हैं। अब ट्राई करते हैं कीज़ से, तो की लगा के इसे ऑन करते हैं। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में बहुत कुछ है, बट फ़िलहाल हमारे सामने आता है पार्किंग मोड, 47 किलोमीटर्स ओडोमीटर हम देख सकते हैं, बैटरी लेवल और हज़ार्ड लाइट्स भी है इस स्कूटर में। ये हम ब्लिंक करते हुए एलईडी हज़ार्ड लाइट्स देख रहे थे। ब्रेक को प्रेस करके एक्सेलरेट करेंगे तो स्कूटर रेडी मोड में आ जाएगा। आप नंबर्स चेंज होते हुए देख सकते हैं स्पीडोमीटर में। इस सब के अलावा इसमें रिवर्स मोड भी है, जो बटन प्रेस करके हम पीछे की तरफ इसे चला सकते हैं। आप आर देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आ रहा होगा। ईज़ोन की ब्रांडिंग है छोटे से पैनल पे फाइबर के। यहाँ पे मिलता है फ्रंट डिस्क ब्रेक का ऑयल बॉक्स। डिस्क ब्रेक है तो ये रहेगा ही रहेगा। नॉर्मल लीवर्स मिलते हैं, दोनों तरफ ब्रेक लीवर। आते हैं बटन्स की तरफ, तो हाई बीम लो बीम की बटन है यहाँ पे, टर्न इंडिकेटर बटन एंड नीचे की तरफ हॉर्न एंड रिवर्स की बटन है। राइट हैंड साइड में यहाँ पे हज़ार लाइट सबसे ऊपर, नीचे की तरफ बटन है जो पार्किंग मोड में ले जाती है स्कूटर को, और यहाँ पे लाइट्स को ऑन ऑफ करने के लिए बटन है। हम लोग हेडलैम्प देख सकते हैं यहाँ पे, हाई बीम लो बीम मैं चेंज कर रहा हूँ डीआरएल्स के साथ। आफ्टर दिस आते हैं सीट के नीचे क्या है देखते हैं। तो की स्लॉट आपने देख लिया, और यह है सीट की बॉडी, छोटी सी सीट के लिए वाइट कलर का सेम मटेरियल यूज़ किया है, लॉकिंग सिस्टम है, येलो कलर का फोम है और काफ़ी सॉफ्ट फोम है। फ़िलहाल इस स्कूटर का काफ़ी मोटा है। उसके नीचे देखें तो यहाँ पे है battery. So this is lithium ion battery, और इसमें छोटा सा हैंगर मिल जाता है जिससे आप पकड़ के बैटरी को बाहर निकाल सकते हो। बैटरी डिटैचेबल है। डिटैच करने से पहले एमसीबी को ऑफ करके बैटरी को आप डिटैच करके घर के अंदर भी ले जाके आप चार्ज कर सकते हो। कुछ इस तरीके से ये डिटैच हो जाती है और बाहर आप ऐसे पुल कर सकते हो। ईज़ोन की ब्रांडिंग है, बैटरी पे भी लिथियम आयन बैटरी लिखा है, कुछ कॉशन लिखा है। चार्ज होने में इसे फोर टू फाइव आवर्स लगता है और थ्री टू सिक्स एम्पियर्स पे विथ ऑटो कट पे ये चार्ज हो जाती है। वापस इसे आराम से हम इसमें स्लाइड करके रख सकते हैं और ये कनेक्ट कर दिया, एमसीबी ऑन कर दिया। यहाँ पे मिलता है लॉकिंग सिस्टम, छोटा सा सीट कुछ इस तरीके से लॉक, और पीछे की तरफ छोटी सी सीट। और ये एक बैटरी है जो ये भी मिल सकती है इस स्कूटर के अंदर। लेटेस्ट मॉडल में ये सारी बैटरीज मिलती हैं, माइक्रोनिक्स की है एंड ये भी Bangalore की ही बनी हुई है। ये चार्जिंग पोर्ट है, यहाँ से लगा के आप चार्ज कर सकते हो बैटरी को बाहर निकाल के। और छोटा सा हैंगर, और यहाँ पे स्पेसिफिकेशन है 48 वोल्ट्स 41.6 एएच है ये बैटरी का स्पेसिफिकेशंस में, और ये 2024 की बनी हुई है जनवरी।
चार्ज करने के लिए स्कूटर में अगर बैटरी को डिटैच नहीं आप करते हो तो यहाँ पे मिलता है charging port. After this let's come to body of scooter. देखिए क्या क्या और चीज़ें हमने कवर नहीं की। तो सबसे पहले ये जंप हैंडल बार है और यहाँ पे छोटा सा हैंगर मिलता है और यहाँ पे मिलता है चार्जिंग पोर्ट जिससे आप अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हो। यूएसबी पोर्ट ऑरेंज कलर के कवर के साथ बहुत ज़रूरी होता है, आजकल हर किसी को ज़रूरत पड़ती है इसकी। नीचे की तरफ थोड़ा सा स्पेस, इसमें आप बॉटल या कुछ पेपर्स रख सकते हैं और इसकी साइज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, again one fifty millimetre, sixty millimetre. यहाँ पे मिलता है विन नंबर का स्लॉट, फाइबर का कवर है उस पर और फुटरेस्ट बाहर की तरफ है। And this is the correct decision क्योंकि बीच में काफ़ी कम स्पेस है तो इसलिए इसे और वाइड करने के लिए। नीचे की तरफ फ्रेम हम देख सकते हैं और ग्राउंड क्लियरेंस 150 मिलीमीटर्स है। बीच में रिफ्लेक्टर यहाँ पे है दोनों ही तरफ, पीछे भी रिफ्लेक्टर है, आगे भी, that is main stand. Scooter के दूसरी तरफ आएँ और थोड़ा पीछे हट के देखें तो स्कूटर कुछ ऐसा दिखता है, काफ़ी छोटा है, बीच में रिफ्लेक्टर यहाँ पे नहीं है और मेन स्टैंड काफ़ी हैवी है, काफ़ी टाइट है इसका स्प्रिंग क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा वेट भी कैरी करेगा तो इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। यहाँ पे मिलेगा रियर व्यू मिरर्स का स्लॉट, यहाँ पे लगा सकते हैं। Now it's time for some of the specifications. तो इसकी लेंथ, ब्रेथ, हाइट और सीट हाइट मायने नहीं रखती क्योंकि बहुत ही छोटा है। इसका वेट है 60 के जी अप्रॉक्स, काफ़ी लाइट वेट है। रेंज इससे मिलती है 80 plus kilometres on full charge, जिसे चार्ज करने में 4 टू 5 आवर्स लगता है। लिथियम आयन बैटरी है। 120 के जी इसकी कैरिंग कैपेसिटी है और आप 12 डिग्रीज की हाइट पे इसे आप चला सकते हो। It comes in 3 colours. Exactly इसके कलर्स स्पेसिफाई नहीं है, स्पेसिफिकेशंस में भी नहीं है और वेबसाइट पे भी नहीं है, बट कुछ पिक्स हैं जिनसे मैं बता रहा हूँ। ये ब्लैक कलर में आता है, light blue colour and yellow colour में भी और कलर्स भी होंगे। Finally it's time for price. तो एक्सक्लूसिव शोरूम प्राइस है in Bangalore eighty thousand rupees. After discount ये आपको 75,000 रुपीज़ में मिल जाएगा। एंड बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आप डीलरशिप से ले सकते हो। So that was Ezone Tusker और इसके बगल में इन मरून कलर और रेड कलर ईज़ोन किंग और इसमें कैरियर्स लगे हुए हैं। सेम कैरियर आप टस्कर में भी लगा सकते थे। इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन का डिफरेंस है इस स्कूटर में, ये थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा है। अगर इसका फ्लोर बेड आप देखो, हेडलैम्प्स बड़े हैं, फुटरेस्ट देखो आप नीचे की तरफ है ज़्यादा, बैटरी पैनल बड़ा है, किंग की ब्रांडिंग है इन क्रोम फिनिश, नीचे की तरफ रिफ्लेक्टर्स, बाकी बॉडी सेम है। और जो कैरियर इसमें लगा हुआ वो कैरियर आप टस्कर में भी लगा सकते हैं। पीछे की सीट थोड़ी सी छोटी दिख रही है, मे बी बैटरी पैनल बड़ा किया है इसलिए। बाकी सब सेम है इन दोनों स्कूटर्स में और इवन टॉप स्पीड भी सेम है 25 किलोमीटर पर आवर की। So this was all about Ezone Tusker. Competitors की बात करें तो Tvs xl जो पेट्रोल पे चलता है और केरोसिन पे भी चला देते हैं कुछ लोग, और kinetic eluna जो रिसेंटली लॉन्च हुई, इन सब व्हीकल्स को ये टक्कर दे सकता है। Commercial purpose के लिए बेस्ट है ये। अगर आप कोई बिजनेस करते हो, छोटा सा बिजनेस है, कई सारे एम्प्लॉयज़ हैं, कई सारे वर्कर्स हैं, डिलीवरी का काम है, वेयर हाउस है, गोदाम है, देन ये व्हीकल काफ़ी हेल्पफुल होगा। सो I am sure आपको इस वीडियो से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी इस व्हीकल के बारे में। तो इसी बात पे फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को subscribe कर दो, फ्रेंड्स साथ share कर दो। मिलते हैं आपसे अगले।